आंतरिक ऊर्जा क्या होता है। किसी भी पदार्थ के लिए ये आवश्यक है कि वो अपने अस्तित्व को बनाए रखने के लिए अपने पास कुछ न कुछ ऊर्जा संचित रखता है। प्रत्येक पदार्थ में हम जानते हैं कि बहुत सारे अणु होते हैं, बहुत सारे परमाणु होते हैं और प्रत्येक अणु एवं परमाणु में कुछ न कुछ ऊर्जा होनी ही चाहिए, तभी उसका अस्तित्व बना होता है। किसी भी तंत्र में उपस्थित जो भी पदार्थ होते हैं उन सब में प्रत्येक अणु, प्रत्येक परमाणु में जो संचित ऊर्जा है, इसी को हम यदि कंबाइन करें या समस्त ऊर्जाओं का योग जो कि उस तंत्र को निर्धारित करता है, वही कहलाएगा आंतरिक ऊर्जा। तंत्र में निहित जो भी पदार्थ हैं उसके अणुओं और परमाणुओं, उसमें निहित जो भी ऊर्जा होती है उन समस्त ऊर्जाओं का योग कहलाता है आंतरिक ऊर्जा। आंतरिक ऊर्जा को कैपिटल यू या कहीं-कहीं कैपिटल ई से भी दर्शाया जाता है। आंतरिक ऊर्जा का जब हम कैलकुलेशन करते हैं तो उसके एब्सोल्यूट वैल्यू को हम कैलकुलेट नहीं कर सकते हैं, परम आंतरिक ऊर्जा की गणना नहीं कर सकते हैं। जब भी हम आंतरिक ऊर्जा की गणना करेंगे तो किसी भी प्रक्रम में जब ए से बी में परिवर्तन होता है, यानी क्रियाकारक से उत्पाद में परिवर्तन होता है, तो इस परिवर्तन को हम कैलकुलेट कर सकते हैं आंतरिक ऊर्जा के लिए कि जैसे ए की आंतरिक ऊर्जा है ई ए और बी की आंतरिक ऊर्जा है ई बी, तो आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन होगा delta E is equal to E B minus E A, अर्थात आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन बराबर जो क्रियाफल है उनकी आंतरिक ऊर्जा माइनस जो क्रियाकारक है उनकी आंतरिक ऊर्जा। तो आंतरिक ऊर्जा को हम आंतरिक ऊर्जा परिवर्तन के रूप में अच्छी तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं। आंतरिक ऊर्जा एक विस्तीर्ण गुण होता है, यानी एक बाह्य गुण है जो कि पदार्थ की मात्रा पर निर्भर करता है। इसी तरह से जो डेल्टा ई है समतापी प्रक्रम के लिए, यानी जहाँ पर पूरे प्रक्रम के दौरान तापमान स्थिर होता है वहाँ आंतरिक ऊर्जा परिवर्तन इक्वल टू शून्य होगा। तापमान और आंतरिक ऊर्जा समानुपाती होते हैं एक दूसरे के। अगला हम देखेंगे किसी भी चक्रीय प्रोसेस के लिए जो आंतरिक ऊर्जा परिवर्तन का मान है वो शून्य होता है। इसी तरह से आंतरिक ऊर्जा परिवर्तन के लिए यहाँ पर निगेटिव साइन है, यदि हम ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया लेते हैं और ऊष्मा शोषी अभिक्रिया के लिए जो आंतरिक ऊर्जा परिवर्तन है वो पॉजिटिव होता है, यानी delta U equal to negative और delta U equal to positive. तो इस तरह से ये आंतरिक ऊर्जा के कुछ मुख्य गुण होते हैं। किसी भी तंत्र की जो आंतरिक ऊर्जा है उसमें हम किस प्रकार से परिवर्तन कर सकते हैं, इसके मुख्य रूप से तीन बिंदु हैं कि जब कभी भी तंत्र में ऊष्मा दी जाएगी या तंत्र से ऊष्मा बाहर निकलती है तब भी उस तंत्र की आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन होगा। इसी प्रकार जब भी किसी तंत्र पर कार्य किया जाएगा या तंत्र द्वारा कार्य किया जाएगा तब भी वहाँ आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन होगा।
तीसरा है कि जब भी किसी तंत्र में द्रव्य प्रवेश करेगा या उस तंत्र से द्रव्य बाहर निकलता है, तब भी उसकी आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन होता है। तो इस तरह हमने जाना कि जो आंतरिक ऊर्जा है वह समस्त ऊर्जाओं का योग होता है। इसे हम डेल्टा यू से भी दर्शा सकते हैं, यानी आंतरिक ऊर्जा परिवर्तन को। तो कैसे ये समस्त ऊर्जाओं का योग है, तो चलिए हम इसमें देखेंगे कि कौन-कौन सी ऊर्जा किसी भी अणु में निहित हो सकती है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि आंतरिक ऊर्जा बराबर है इलेक्ट्रॉनिक ऊर्जा, नाभिकीय ऊर्जा जिसे हम ई एन से दर्शा सकते हैं, घूर्णन ऊर्जा जिसे हम ई आर से दर्शाते हैं, ई पी जो कि पोटेंशियल एनर्जी है यानी स्थितिज ऊर्जा को दर्शाता है, कंपन ऊर्जा यानी वाइब्रेशनल एनर्जी जिसे हम ई वी से दर्शा सकते हैं, इसी तरह से संक्रमण ऊर्जा जिसे हम ई टी से दर्शाते हैं। तो इन समस्त ऊर्जाओं का जो योग है वो कहलाता है आंतरिक ऊर्जा। तो किसी भी तंत्र में निहित समस्त ऊर्जाओं का योग आंतरिक ऊर्जा को दर्शाता है। जब भी हम रुद्धोष्म प्रक्रम की बात करते हैं, इसका अर्थ है कि तंत्र एवं परिवेश के मध्य किसी भी प्रकार से ऊष्मा का प्रवाह नहीं होता है, अर्थात डेल्टा क्यू इक्वल टू शून्य होता है। तो यदि इस प्रकार के प्रक्रम जिस भी तंत्र में होते हैं, यदि वहाँ भी आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन करना है तो दो प्रकार से कार्य करके जो सिस्टम होते हैं उसके आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन कर सकते हैं। ये दो प्रकार के कार्य होते हैं, यांत्रिक कार्य और विद्युतीय कार्य। जैसे यदि एक पात्र में जल लिया जाए और उसे पैडल द्वारा मथा जाए तो मथने पर उसमें एक किलो जूल कार्य होगा। अब इस एक किलो जूल कार्य के बाद उस तंत्र की तापमान में भी वृद्धि होगी और आंतरिक ऊर्जा में भी कुछ परिवर्तन होगा। प्रारंभिक आंतरिक ऊर्जा है वो है U1 और प्रारंभिक तापमान है T1। इसी प्रकार मथने के बाद, कार्य करने के बाद जो आंतरिक ऊर्जा होगी वो होगी U2 और तापमान होगा T2। तो जब हम परिवर्तन ज्ञात करेंगे तो आंतरिक ऊर्जा परिवर्तन delta U equal to U two minus U one. इसी प्रकार तापमान में परिवर्तन delta T equal to T two minus T one. दूसरी ओर यदि हम विद्युतीय कार्य करें, इसके लिए यदि एक पात्र में जल लिया गया और उसमें इमर्सन रॉड हम डाल देते हैं, यहाँ पर तापमान में वृद्धि होती है तो एक किलो जूल यहाँ विद्युतीय कार्य हुआ, तो यहाँ भी आंतरिक ऊर्जा में कुछ ना कुछ परिवर्तन होगा। तो प्रारंभिक आंतरिक ऊर्जा यहाँ पर है U1, विद्युतीय कार्य के बाद यहाँ आंतरिक ऊर्जा होगी U2। वैसे ही तापमान पहले T1 है और बाद में क्या होगा T2। तो आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन delta U equal to U two minus U one, वैसे ही तापमान में परिवर्तन delta T equal to T two minus T one.
तो इस प्रकार के प्रयोग को सबसे पहले जेपी जूल वैज्ञानिक द्वारा किया गया। ये देखा कि यदि किसी भी तंत्र में कार्य किया जा रहा है तो उसमें कुछ न कुछ आंतरिक ऊर्जा परिवर्तन होता ही है और यह परिवर्तन समान रूप से होता है, चाहे किसी भी प्रक्रम से कार्य को किया जाए। तो इसे इन्होंने यांत्रिक कार्य और विद्युतीय कार्य दो प्रकार के प्रयोगों द्वारा समझा। तंत्र पर कार्य किया जाता है तो आंतरिक ऊर्जा में वृद्धि होती है, यानी डेल्टा यू में वृद्धि हुई तो W बराबर धनात्मक होगा। और यदि तंत्र द्वारा कार्य होगा तो आंतरिक ऊर्जा में कमी होगी और यहाँ W equal to ऋणात्मक होगा। तो किसी भी तंत्र पर जब कार्य किया जाता है तो वहाँ आंतरिक ऊर्जा में वृद्धि होगी और जब तंत्र द्वारा कार्य किया जाएगा तो आंतरिक ऊर्जा में कमी होती है। इसी प्रकार जो ऊष्मा का प्रवाह है उसके द्वारा भी बिना कार्य किए आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन किया जा सकता है। जैसे यदि तंत्र को ऊष्मा दिया जाए और तंत्र द्वारा ऊष्मा परिवेश की ओर जाए तो किस प्रकार यहाँ आंतरिक ऊर्जा परिवर्तन होगा, चलिए देखते हैं। यदि तंत्र द्वारा परिवेश की ओर ऊष्मा स्थानांतरित होती है तो यहाँ पर डेल्टा यू यानी आंतरिक ऊर्जा परिवर्तन यहाँ पर निगेटिव होगा, तो डेल्टा यू में कमी तो ऊष्मा यहाँ पर ऋणात्मक होगा। वैसे ही यदि परिवेश से तंत्र की ओर ऊष्मा प्रवेश करता है तो यहाँ आंतरिक ऊर्जा में वृद्धि होगी और Q equal to धनात्मक होता है। तो ऊष्मा के परिवर्तन द्वारा भी बिना कार्य किए आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन किसी भी तंत्र में संभव है। उष्मागतिकी का प्रथम नियम। उष्मागतिकी का जो प्रथम नियम है ये तंत्र एवं परिवेश के मध्य जो ऊर्जा का स्थानांतरण होता है उस पर आधारित है। ऊर्जा न तो उत्पन्न की जा सकती है और ना ही नष्ट की जा सकती है, केवल एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित होती है। इसके बहुत सारे उदाहरण हमने देखे। मेयर एवं हेल्महोल्ट्ज वैज्ञानिक ने सबसे पहले उष्मागतिकी के नियम को समझाने के लिए, ऊर्जा स्थानांतरण संबंध को समझाने के लिए ये कहा कि ब्रह्मांड की जो ऊर्जा होती है वो संरक्षित होती है। ब्रह्मांड को हम एक विलगित तंत्र की तरह मान सकते हैं, क्योंकि ब्रह्मांड में ना तो कहीं से ऊर्जा आती है और ना ही ब्रह्मांड की ऊर्जा कहीं जाती है। तो यहाँ संपूर्ण ऊर्जा जो है वो संरक्षित रहती है, केवल ऊर्जा का रूपांतरण होता है, एक रूप से दूसरे रूप में ऊर्जा परिवर्तित होती है। तो उष्मागतिकी के नियम को यदि हम शब्दों में दें तो वो इस प्रकार से होगा कि ब्रह्मांड की ऊर्जा स्थिर रहती है, ब्रह्मांड की संपूर्ण ऊर्जा संरक्षित रहती है।
इसे हम एक और परिभाषा दे सकते हैं। किसी भी विलगित तंत्र की जो समस्त ऊर्जा है वो सदैव स्थिर रहेगी। ऊर्जा का एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तन होता है, तो जितनी ऊर्जा एक रूप से दूसरे रूप में प्रवेश करती है तो वह उतनी ही मात्रा में होती है, केवल उसका जो रूप है वो बदल जाता है। जब भी हम विद्युतीय कार्य करते हैं तो जैसे प्रकाश ऊर्जा उत्पन्न हुई तो विद्युतीय ऊर्जा प्रकाश ऊर्जा में परिवर्तित हुई, वैसे ही ऊष्मीय ऊर्जा से विद्युतीय ऊर्जा उत्पन्न होती है। तो इस प्रकार ऊर्जा का रूपांतरण होता है। केवल एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरण होता है, लेकिन संपूर्ण ब्रह्मांड की जो ऊर्जा है वो संरक्षित रहती है। अब हम जानेंगे उष्मागतिकी का जो प्रथम नियम है उसका गणितीय स्वरूप क्या है। तो इसका संबंध आंतरिक ऊर्जा, ऊष्मा, अवशोषित होना, उत्सर्जित होना एवं उसमें किस तरह से परिवर्तन होता है किसी भी तंत्र में, उसके आधार पर हम इसके गणितीय व्यंजक को समझेंगे। किसी भी तंत्र की आंतरिक ऊर्जा को हम यू से दर्शाते हैं, अवशोषित ऊष्मा क्यू से दर्शाया जाएगा। तो आंतरिक ऊर्जा में कुछ ना कुछ वहाँ परिवर्तन होगा। तो यदि कोई प्रक्रम है जो ए से बी की ओर हो रहा है तो प्रारंभ में उसकी जो आंतरिक ऊर्जा है वो है यू ए। जब उस तंत्र द्वारा क्यू ऊष्मा अवशोषित की गई, कार्य संपादित हुआ, यह कार्य डब्ल्यू है। जब यू ए में क्यू ऊष्मा अवशोषित हुई, डब्ल्यू कार्य हुआ, तो आंतरिक ऊर्जा जो बी की है वो अब हो गई यू बी. तो किसी भी प्रक्रम में जब ए से बी में परिवर्तन होता है तो प्रारंभिक आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन होगा। जब हम बी में पहुंचते हैं तो, तो यू ए से यू बी में परिवर्तन हुआ। यहाँ तंत्र द्वारा क्यू ऊष्मा अवशोषित की गई, डब्ल्यू कार्य संपादित हुआ। तो अब हम इसे लिख सकते हैं कि यू बी बराबर U A plus Q plus W. तो जब परिवर्तन निकालेंगे तो U B minus U A equal to Q plus W. तो delta U equal to Q plus W. तो यहाँ डेल्टा यू आंतरिक ऊर्जा परिवर्तन को दर्शाता है, क्यू यहाँ तंत्र द्वारा अवशोषित ऊष्मा है और डब्ल्यू चूंकि यहाँ प्लस में है तो तंत्र पर कार्य किया जा रहा है, इसलिए इसे डब्ल्यू से दर्शाते हैं। और यहीं अगर चिन्ह को बदल दिया जाए, अर्थात delta U equal to Q minus W कर दिया जाए, तो अब इसे हम लिख सकते हैं कि आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन बराबर तंत्र द्वारा अवशोषित ऊष्मा क्यू, और यहाँ माइनस में लिखा जा रहा है यानी तंत्र द्वारा किया गया कार्य, जिसे हमने माइनस में दर्शाया तो माइनस डब्ल्यू। तो इस तरह हम उष्मागतिकी के प्रथम नियम के गणितीय व्यंजक को समझ सकते हैं।
आइए अब हम उष्मागतिकी के प्रथम नियम से संबंधित कुछ गणितीय प्रश्नों को हल करेंगे। पहला प्रश्न, कोई निकाय 135 जूल ऊष्मा अवशोषित कर 150 जूल कार्य संपादित करता है, आंतरिक ऊर्जा में कितना परिवर्तन होगा? यहाँ किया गया कार्य W बराबर माइनस एक सौ पचास जूल, क्योंकि तंत्र द्वारा किया गया कार्य है तो किया गया कार्य के सामने हम ऋणात्मक चिन्ह लगाते हैं, इसलिए माइनस वन फिफ्टी जूल। अवशोषित ऊष्मा 135 जूल। उष्मागतिकी के प्रथम नियम से डेल्टा यू यानी आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन बराबर Q plus W, Q यहाँ अवशोषित ऊष्मा और W कार्य। चूँकि कार्य यहाँ पर किया जा रहा है इसलिए माइनस वन फिफ्टी लिखेंगे। Q one thirty five plus फिर ब्रैकेट में minus one fifty bracket close equal to minus fifteen joule. तो आंतरिक ऊर्जा में कमी माइनस फिफ्टीन जूल। प्रश्न दूसरा, एक प्रक्रम में निकाय द्वारा 701 जूल ऊष्मा अवशोषित होती है एवं तीन सौ चौरानवे जूल कार्य किया जाता है। इस प्रक्रम में आंतरिक ऊर्जा में कितना परिवर्तन होगा? इसे हल करेंगे तो चूंकि यहाँ अवशोषित ऊष्मा है तो 701 जूल प्लस साइन लगाकर हम लिखेंगे और तंत्र द्वारा किया गया कार्य W, चूंकि तंत्र द्वारा किया गया कार्य है तो तीन सौ चौरानवे जूल के सामने हम माइनस चिन्ह लगाते हैं। उष्मागतिकी के प्रथम नियम के अनुसार delta U equal to Q plus W, लेकिन चूंकि यहाँ पर तंत्र द्वारा कार्य किया जा रहा है तो माइनस डब्ल्यू लिखेंगे। तो Q बराबर है 701 माइनस तीन सौ चौरानवे बराबर 307 जूल। तो आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन 307 जूल।
अब हम उष्मागतिकी से संबंधित जो विभिन्न रूप हैं अलग-अलग प्रक्रमों के लिए कि उष्मागतिकी के जो नियम है उसको कैसे हम व्यक्त कर सकते हैं इसको जानेंगे। सबसे पहले हम ये जानते हैं रुद्धोष्म प्रक्रम के लिए। तो रुद्धोष्म प्रक्रम के बारे में आप सभी जान गए हैं कि ना तो ऊष्मा बाहर जाती है तंत्र से और ना ही परिवेश से तंत्र में ऊष्मा प्रवेश करती है, अर्थात यहाँ पर डी क्यू इक्वल टू शून्य होता है। तो जब भी किसी रुद्धोष्म प्रक्रम में कार्य संपन्न होता है तो आंतरिक ऊर्जा में कमी होती है।
दूसरा है सम आयतनिक प्रक्रम। सम आयतनिक प्रक्रम जैसा नाम से स्पष्ट है कि जहाँ पर आयतन स्थिर होता है, अर्थात डेल्टा वी इक्वल टू शून्य। तो यदि हम उष्मागतिकी के प्रथम नियम के आधार पर स्थिर आयतन को देखेंगे तो वो किस प्रकार से होगा? उष्मागतिकी के प्रथम नियम के अनुसार यहाँ पर देखिए D U equal to D Q minus D W. जो यह डी यू है ये आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन है, लेकिन आंतरिक ऊर्जा में होने वाला सूक्ष्म परिवर्तन है। उसी तरह से जो डी क्यू है ये ऊष्मा में परिवर्तन है जो सूक्ष्म परिवर्तन को दर्शाता है, और यहाँ माइनस डब्ल्यू। तो यदि यहाँ पर डी डब्ल्यू इक्वल टू शून्य है तो स्थिर आयतनी जो परिवर्तन होते हैं यहाँ पर भी आंतरिक ऊर्जा परिवर्तन का मान शून्य होगा। तो आंतरिक ऊर्जा परिवर्तन का मान यदि शून्य होता है तो ऐसी स्थिति में जो प्रथम नियम है उसको हम किस प्रकार व्यक्त कर सकते हैं? यहाँ पर देखिए D U equal to D Q. तो जब यहाँ पर D U equal to D Q करते हैं, अर्थात यहाँ पर delta U equal to Q V है, तो तंत्र द्वारा जो अवशोषित ऊष्मा है स्थिर आयतन पर, वह तंत्र की आंतरिक ऊर्जा परिवर्तन के बराबर होती है, इसलिए जो delta U equal to Q V लिखते हैं। तो क्यू वी यहाँ पर स्थिर आयतन में तंत्र द्वारा अवशोषित ऊष्मा उस तंत्र में हुए आंतरिक ऊर्जा परिवर्तन के बराबर होती है। अब हम देखेंगे चक्रीय प्रक्रम। चक्रीय प्रक्रम यानी जैसे ए से स्टार्ट हुआ बी में, तो उसी तरह से फिर वापस बी से ए में प्रवेश करता है। कोई भी प्रक्रम यदि ए से प्रारंभ हुआ है वह बी तक गया और फिर बी से वह वापस ए तक आता है। तो ऐसी स्थिति में यानी चक्रीय प्रक्रम में उष्मागतिकी का जो प्रथम नियम है वह किस प्रकार से व्यक्त होगा ये देखते हैं। यहाँ पर हम देखिए जो अवशोषित ऊर्जा होती है चक्रीय प्रक्रम के लिए वह अधिकतम जो कार्य है उसमें खर्च होती है। तो किसी भी चक्रीय प्रक्रम के लिए जो भी आंतरिक ऊर्जा परिवर्तन का मान है वह शून्य होगा। तो डी यू इक्वल टू हम शून्य मान सकते हैं यहाँ पर, तो D U equal to D Q minus D W. तो डी यू की जगह पर हम लिख सकते हैं शून्य बराबर D Q minus D W. तो डी क्यू बराबर डी डब्ल्यू। तो यहाँ पर जो भी तंत्र द्वारा अवशोषित ऊष्मा है वह अधिकतम कार्य में खर्च होती है। तो ये चक्रीय प्रक्रम को हम इस प्रकार से व्यक्त कर सकते हैं। समदाबी प्रक्रम को हम इस प्रकार समझ सकते हैं जल के लिए कि जैसे टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो दाब बढ़ाते जाते हैं और एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर वह जल उबलने लगता है। तो इस स्थिति में हम जानेंगे कि यहाँ आयतन में परिवर्तन हो भी सकता है और आयतन में परिवर्तन नहीं भी हो सकता है। तो दोनों ही स्थिति यहाँ पर हो सकती है।